हेलो एवरीवन, तो आज हम nationalism in India class tenth को डिस्कस करने वाले हैं और इसमें यही समझेंगे कि nationalism in India से क्वेश्चन किस तरीके से आपके टर्म टू में आएंगे और किस तरीके से अपन को अप्रोच करना है nationalism in India के क्वेश्चन से। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वर्ड nationalism को डिस्कस करके। Nationalism एक फीलिंग है, एक इमोशन है, एक मॉडरेट लव है, moderate love towards our nation. याद रखना ये एक मॉडरेट लव है, अगर ये एक्सट्रीम लव हो जाएगा तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, लेकिन moderate love towards our nation में हम डिस्कस करेंगे किस तरीके से भारत में हर व्यक्ति के अंदर nationalism डेवलप होना चालू हो गया। ऑल्दो इसका हिस्ट्री काफ़ी ज़्यादा पुराना है, भक्ति मूवमेंट में कहाँ nationalism डेवलप होना चालू हुआ और धीरे धीरे nationalism का कंसेप्ट आज के समय देखने को मिला। Nationalism एकदम से डेवलप नहीं होगा, समय लेगा, एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस होती है nationalism को डेवलप होने की, वो एकदम से कभी डेवलप नहीं होगा। इस पूरे चैप्टर में हम लोग आज़ादी की तरफ मूव नहीं करेंगे, हम लोग सिर्फ इस वर्ड को फिनिश करने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से nationalism डेवलप हुआ। तो इसमें हम लोग नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट के साथ साथ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को डिस्कस करेंगे। दो इंपॉर्टेंट मूवमेंट और दोनों इंपॉर्टेंट मूवमेंट में लोगों की सोच को समझने की कोशिश करेंगे कि लोग किस वक्त कैसा सोच रहे हैं और किस तरीके से गांधी जी ने एक प्रकार से लोगों को यूनाइट करने की कोशिश की और बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को समझने से। देखो, ये जो टाइम है nationalism India का और नॉन कॉपरेशन के मूवमेंट का जो समय है वो काफ़ी ज़्यादा वर्सेटाइल पीरियड है और इस चीज़ को आपको समझने के लिए पहले आपको वर्ल्ड सिनेरियो देखना होगा। तो वर्ल्ड सिनेरियो की अगर हम बात करें, वर्ल्ड में क्या-क्या चल रहा है उसके बारे में बात करें, तो ये जो पीरियड था इस टाइम पे आपको देखने को मिलेगा वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, यानी जो कि 1914 से 1918 तक रहा। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट फॉट हुआ था एलाइज वर्सेस सेंट्रल पावर के बीच और जीता कौन? एलाइज। और एलाइज ने बहुत सारी हार्श ट्रीटी इंपोज करना चालू कर दी किसके ऊपर? जो सेंट्रल पावर है उनके ऊपर। और इसी बीच एक बहुत ही ज़्यादा फेमस ट्रीटी, ट्रीटी ऑफ सेवरेस, जिसने सेंट्रल पावर के ओटोमन एम्पायर, ओटोमन एम्पायर की कैलिफेट पोस्ट, कैलिफेट पोस्ट या जिसे हम खलीफा भी बोलते हैं, कैलिफेट पोस्ट पे काफ़ी ज़्यादा रिस्क रख दिया। यानी ये काफ़ी ज़्यादा एक प्रोमिनेंट टाइम था और इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्बिंग चीज़ें देखने को मिली। ये चल रहा है और इसी वक्त एंट्री होती है हमारे गांधी जी की, कहाँ पर? India में। ऑन नाइन्थ ऑफ जनवरी 1915 को गांधी जी एंटर होते हैं India में।
गोखले जी ने गांधी जी से कहा कि पहले आप india को समझो, आपको काफ़ी समय हो गया है साउथ अफ्रीका में रहते हुए, अब आप india में पहले india के पॉलिटिकल थिंग को समझो, इकोनॉमिक सिनेरियो को समझो, सोशल थिंग को समझने की कोशिश करो। तो इसी वजह से गांधी जी पूरा एक साल india का टूर किए और india का सोशल स्टेटस समझने की कोशिश किए। और यही जो दौर था इस टाइम पे गांधी जी ने अपनी धीरे-धीरे पॉपुलैरिटी भी स्टैब्लिश करना चालू की। जैसे चंपारण, सबसे पहला इन्होंने मूवमेंट किया कौन सा? चंपारण, जो कि 1916-17 में देखने को मिला। देन आफ्टर खेड़ा, जो कि गुजरात में है, वहां पे मूवमेंट किया। और उसके बाद अहमदाबाद मिल वर्कर, खेड़ा 1917 और अहमदाबाद मिल वर्कर 1918। तीनों मूवमेंट का ऑब्जेक्टिव अलग-अलग, क्यों और क्यों तीनों अलग तरीके से गांधी जी ने किया? ताकि लोगों के सामने गांधी जी की पॉपुलैरिटी इंक्रीज हो। लोगों के सामने गांधी जी ने इन तीन मूवमेंट से एक कंसेप्ट पुट किया, that is known as satyagraha. Champaran में इंडिगो प्लांटेशन के कारण काफी ज्यादा नुकसान हो रहा था, इस वजह से गांधी जी ने उनको सपोर्ट किया लोगों को कि हाँ ब्रिटिश जबरदस्ती इंडिगो प्लांटेशन नहीं कराएगा। खेड़ा में कहीं ना कहीं क्रॉप फेलियर देखने को मिला और लोग टैक्स देने के अपोज में थे कि भैया हमें टैक्स नहीं देना है ब्रिटिश को क्योंकि क्रॉप फेलियर हुआ है और उस कारण से हम उतने कैपेबल नहीं है। तो इस वजह से खेड़ा में भी गांधी जी ने सपोर्ट किया लोगों को। और अहमदाबाद मिल वर्कर्स हाइक कर रहे थे या डिमांड कर रहे थे अपनी इनकम को हाइक करने का, और इस कारण से गांधी जी ने इनको भी सपोर्ट किया। और एक बहुत अच्छे से सत्याग्रह का कंसेप्ट समझाया कि नॉन वायलेंस को यूज करते हुए, नॉन वायलेंस को धर्म बनाते हुए किस तरीके से एक सक्सेसफुल मूवमेंट को लीड किया जा सकता है। और इसी दौरान गांधी जी की पॉपुलैरिटी बढ़ना चालू हो गई। और यही एक ऐसा टाइम था जिस टाइम पे पॉलिटिकल एक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम हो चुकी थी। और इसी टाइम पे एक और इंपॉर्टेंट इवेंट देखने को मिला, Rowlatt, Rowlatt Act. Rowlatt Act 1919 में इंपीरियल लेजिस्लेटिव में, यानी ब्रिटिश के लेजिस्लेटिव में पास किया गया एक कानून था जिसमें किसी भी ट्रायल के बिना किसी भी पॉलिटिकल एक्टिविस्ट को 2 साल तक की जेल में डाला जा सकता है। ये एक ब्लैक लॉ था, सबसे ज्यादा ब्लैक लॉ, मतलब लोगों को आप लोगों की बात सुनोगे भी नहीं, कोई वकील की भी बात नहीं, कुछ भी नहीं, डायरेक्ट आपको जेल होगी, वो भी 2 साल के लिए। तो इस चीज का विरोध करने के लिए गांधी जी सामने आए कि भैया ये चीज बहुत ज्यादा गलत है। और गांधी जी ने एक डेट अनाउंस की सिक्स्थ ऑफ अप्रैल। वो डेट क्या थी?
सिक्स्थ ऑफ अप्रैल कि हम नेशन वाइड स्ट्रगल करेंगे। क्या करेंगे? नेशन वाइड स्ट्रगल। पर प्रॉब्लम क्या हुई सिक्स्थ ऑफ, देखो लैक ऑफ कम्युनिकेशन इस टाइम पे काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम थी। लोगों के पास सिक्स्थ अप्रैल को वो न्यूज़ ही नहीं पहुँची, तो कहीं सिक्स्थ अप्रैल को ऑर्गेनाइज हो रहा है, कहीं टेंथ ऑफ अप्रैल को ऑर्गेनाइज हो रहा है। इस चक्कर में ये जो मास लेवल पे ऑर्गेनाइज होना था ऑन अ सिंगल डे, ये छोटे-छोटे हिस्सों में टूट कर रह गया और उतना ज़्यादा मास इम्पैक्ट ये पुट नहीं कर पाए ब्रिटिश के ऊपर। लेकिन ऑल्दो ब्रिटिश समझ गए थे कि एक लीडर बॉर्न हो चुका है जो देश को आज़ाद कराने में काफ़ी बड़ी योगदान या काफ़ी बड़ी भूमिका निभाने वाला है। इसी की बात करेगा रॉलेट एक्ट के बारे में, तो टेंथ ऑफ अप्रैल को, टेंथ ऑफ अप्रैल को अमृतसर में, आ, एक सेकंड ना ये रब कर दें, टेंथ ऑफ अप्रैल को अमृतसर में दो, दो इंपॉर्टेंट लीडर को अरेस्ट कर लिया गया था। आई होप आप लोगों ने ये सारा लिख लिया होगा। दो इंपॉर्टेंट लीडर को टेंथ ऑफ अप्रैल को अरेस्ट कर लिया गया था, जिसके चलते वहां पे मार्शल लॉ इंपोज किया गया था। डॉक्टर सत्यपाल, डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू, डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू दो प्रोमिनेंट लीडर को अमृतसर में अरेस्ट कर लिया था और इस कारण से काफ़ी सारे लोग नाराज थे। और थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल को बैसाखी फेयर के दिन सारे लोग गैदर हुए कहां पर? जलियांवाला बाग में। कहां पर गैदर हुए? जलियांवाला बाग में। और जनरल डायर ने एंट्रेंस को ब्लॉक किया और कंटिन्यूस फायरिंग की, जिसमें बहुत सारे लोग मारे गए थे, बहुत सारे लोग मारे गए थे। और ऑर्डर दिया था माइकल ओडवायर ने और फायरिंग की जनरल डायर ने। और इस तरीके से ये जो जलियांवाला मैसेकर देखते हैं, भले काफ़ी ज़्यादा अनफेमस इंसिडेंस था और काफ़ी सारी लोगों की इसमें हत्या हुई, जो कि एक बहुत शोक वाली चीज़ थी। और इसके चलते गांधी जी ने रॉलेट एक्ट को भी वापस ले लिया कि मतलब सॉरी रॉलेट सत्याग्रह को वापस ले लिया कि हाँ भैया इस एक्ट का विरोध, अब ये कोई ऐसी बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है, तो ऐसी कुछ चीज़ें से गांधी जी अब बाहर आना चालू हो गए, क्योंकि एक वायलेंस की तरफ वो चीज़ कन्वर्ट हो चुकी थी। ये सारा इंसिडेंस जब चल रहा था, गांधी जी के मन में इसी टाइम एक विचार आया नॉन कॉरपोरेशन का, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नॉन कॉरपोरेशन का, जिसका कंसेप्ट वो अपनी किताब हिंद स्वराज में दे ही चुके थे कि क्या होता है कि नॉन कॉरपोरेशन मतलब कि ब्रिटिश india में सिर्फ एक कारण से है, वो ये है कि हम भारतीय ही ब्रिटिश को सपोर्ट कर रहे हैं, हाँ we Indians are supporting foreigners, इसी वजह से वो हमारे ऊपर रूल कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि भैया नॉन कॉपरेशन करो, हमें कॉर्पोरेट ही नहीं करना है, और अगर आप ऐसा कुछ करते हैं तो ब्रिटिश अपने आप वहां से भागने के लिए मजबूर हो जाएगा। और इसी कारण से कलकत्ता सेशन, कलकत्ता सेशन जो कि आईएनसी का हुआ था, वहाँ पे इस बात को रखा गया और फाइनली जो नागपुर सेशन था उसमें जो कि 1920 में हुआ दिसंबर के टाइम पे, उसमें इस चीज़ को एडॉप्ट कर लिया गया था कि हाँ we are adopting the idea of non cooperation movement और इस मूवमेंट को हम नेशन वाइड ऑर्गेनाइज कराएँगे। और इसी कारण से फिर जनवरी आते आते नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को पूरे देश में लागू कर या एक प्रकार से पूरे देश में चालू हो गया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। तो ये पूरी कहानी थी। अगले हम लेक्चर में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट और खिलाफत मूवमेंट कैसे मर्ज होके सामने है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, फिर उसकी अ-, अदर थ्योरीज के बारे में देखेंगे, उसके कुछ फेलियर्स के बारे में देखेंगे और then after civil disobedience movement को देखेंगे। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you, have a nice day.